देखिए, जो हमारा टॉपिक चल रहा था रचना और रचनाकार से संबंधित, तो उसमें आज हम कुछ आगे क्वेश्चन करने वाले हैं जो आपके एग्जाम्स में पूछे गए हैं UPSSSC के। इसी टाइप के आपके क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं और यही आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं UPSSSC के एग्जाम्स में। तो चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, पिछली क्लास नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, वहाँ से जाके जरूर देख लें। तो पहला क्वेश्चन है आज का, देखिए जितने भी क्वेश्चन कराऊंगा यहाँ पर सभी आपके प्रीवियस एग्जाम से पूछे गए हैं, इस बात से आपको निश्चिंत रहना है क्योंकि टाइप यही रहेगा आपका क्वेश्चनों का, ठीक है। चलिए तो शुरुआत करते हैं क्वेश्चन से। तो हिंदी का प्रथम समाचार पत्र 1826 ईस्वी में कहाँ से प्रकाशित हुआ था? देखिए हिंदी का जो प्रथम समाचार पत्र था वो 1826 में जो प्रकाशित हुआ था तो उसका नाम था उदंत मार्तंड, ठीक है। तो पहला समाचार पत्र की अगर बात करूं तो उसका नाम भी यहाँ पर नोट कर लें। देखिए क्या था, उदंत मार्तंड, ठीक है, उदंत मार्तंड। अब 1826 में प्रकाशित हुआ था, यानी कि 30 मई 1826। तो 30 मई 1826 में ये प्रकाशित हुआ था उदंत मार्तंड, ठीक है, समाचार पत्र था। और ये कलकत्ता से प्रकाशित हुआ था। कहाँ से प्रकाशित हुआ था? कलकत्ता से प्रकाशित हुआ था। और इसका जो संपादन किया था, अगर संपादन की बात करें, संपादन, तो इसका संपादन पंडित जुगल किशोर ने किया था। किसने किया था? पंडित जुगल किशोर ने, ठीक है, पंडित जुगल किशोर। तो पंडित जुगल किशोर ने इसका संपादन किया था, ठीक है। तो ये भी यहाँ पर नोट कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, गोदान के लेखक कौन है? तो गोदान के जो लेखक हैं, देखिए गोदान की अगर बात करूं तो गोदान एक उपन्यास है मुंशी प्रेमचंद का, ठीक है। किसके लेखक हैं? प्रेमचंद का, ठीक है। अब देखिए प्रेमचंद के और भी उपन्यास हैं, जैसे आपका रंगभूमि है, रंगभूमि है, कर्मभूमि है, कर्मभूमि है, गवन है, गवन, गवन है, ठीक है, निर्मला है, ठीक है। तो इनको भी नोट कर लेना है यहाँ पर कुछ, तो ये भी पूछ ले लेता है। तो बाकी आपको मैं थ्योरी में कराऊंगा तो वहाँ से करा दूंगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, श्री रामचरितमानस की रचना किस कवि ने की है? तो श्री रामचरितमानस की जो रचना की है वो किसने की है? देखिए श्री रामचरितमानस की भाष जो रचना की है वो तुलसीदास ने करी है, ठीक है, तुलसीदास ने करी है। देखिए और ये कौन सी भाषा में है? तो आपकी ये अवधी भाषा में थी। किस भाषा में करी थी? अवधी भाषा में। तो अवधी भाषा में इसकी रचना करी थी तुलसीदास जी ने, ठीक है। और तुलसीदास जो हैं वो देखिए, गोस्वामी तुलसीदास भक्ति काल के राम भक्ति शाखा के प्रतिनिधि के रूप में, तो कौन से थे यहाँ पर अगर बात करें तो भक्ति काल के, ठीक है, तो भक्ति काल के ये कवि थे, राम भक्ति शाखा के प्रतिनिधि कवि के रूप में प्रतिष्ठित हुए हैं, ठीक है। तो तुलसीदास जी ने जो कहा है, जो इनकी रचनाएं हैं, अगर इनकी रचनाएं की बात करूं तो इनकी जो रचनाएं हैं तो बारह प्रामाणिक रचनाएं हैं, ठीक है, बारह प्रामाणिक रचनाएं हैं जो मानी जाती हैं, ठीक है, बारह प्रामाणिक रचनाएं मानी जाती हैं। कौन कौन सी है उनमें? तो कवितावली है, ठीक है, कविता कवितावली है जिसमें एक इसमें है दोहावली, ठीक है, दोहावली है, और आपकी कृष्ण गीतावली, कृष्ण गीतावली, कृष्ण गीतावली है। चौथी इसमें आपकी बरवे रामायण है, बरवे रामायण, ठीक है। तो सारी लिखवाने वाला हूँ, यहाँ पर नोट करते चलना। बरवे रामायण है आपकी, रामग्गा है, रामग्गा है, ठीक है, रामग्गा प्रसन्न, रामलला है, गीतावली है, ठीक है, गीतावली है, विनय पत्रिका है, विनय पत्रिका, और यहाँ पर नोट कर लेना, और वैराग्य संदीपनी है, वैराग्य संदीपनी, ठीक है, जानकी मंगल है, जानकी मंगल, और पार्वती मंगल है, पार्वती मंगल, ठीक है। तो इनकी रचना जैसे कवितावली, दोहावली, कृष्ण गीतावली, बरवे रामायण, रामज्ञा, ठीक है, रामलला, तो ये इनकी प्रमुख रचनाएं थीं, ठीक है। तो इनको भी यहाँ पर नोट कर लेना, और रामचरितमानस है ही आपकी, ठीक है।
चलिए, आधे अधूरे किस विधा की रचना है? तो आधे अधूरे किसकी रचना, देखिए यहाँ पर अगर बात करें तो आधे अधूरे जो रचना है ये मोहन राकेश द्वारा रचित एक नाटक है, ठीक है। मोहन राकेश द्वारा, मोहन राकेश द्वारा रचित नाटक, ठीक है, द्वारा रचित नाटक है ये, क्या है? नाटक है, ठीक है। तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, जयद्रथ वध किसकी रचना है? तो जयद्रथ वध किसकी रचना है? देखिए तो जयद्रथ रथ की रच-, अगर बात करें तो ये मैथिली शरण गुप्त की रचना है, ठीक है। तो मैथिली शरण गुप्त की रचना है, इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना, ठीक है। अब देखिए इनकी और भी रचनाएं थी, जैसे रंग में भंग, रंग में भंग रचना है, किसान रचना है इनकी, ठीक है। विकट भट्ट इनकी रचना है, विकट भट्ट, तो विकट भट्ट भी इनकी रचना है। गुरुकुल सा, गुरुकुल है, गुरुकुल है, ठीक है। साकेत है, साकेत है, भारत भारती है, भारत भारती, भारत भारती है। तो बहुत सारी रचनाएं हैं इनकी। जय भारत है, जय भारत, ठीक है। द्वापार है, द्वापर है, ठीक है, द्वापर है, और झंकार है, झंकार और पंचवटी। तो इनकी ये रचनाएं हैं मैथिली शरण गुप्त की, ठीक है। तो इनको भी यहाँ पर नोट कर लेना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से छायावादी रचनाकार कौन है? तो छायावादी रचनाकार इनमें से कौन है? देखिए छायावादी रचनाकार की अगर बात करें तो छायावादी जो रचनाकार हैं वो सुमित्रानंदन पंत हैं, ठीक है। तो छायावादी रचनाकार में अगर बात आती है तो आपकी सुमित्रानंदन पंत हो गई, जयशंकर प्रसाद हैं, जयशंकर प्रसाद भी हैं, ठीक है। महादेवी वर्मा हैं, महादेवी वर्मा हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हैं, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो ये छायावादी रचनाकार हैं, ठीक है। तो इनको भी यहाँ पर नोट कर लें। देखिए अब यहाँ पे अगर बात करें छाया छायावादोत्तर काल के रचनाकार, अगर यहाँ पे बात करें छाया बादोत्तर बादोत्तर काल के रचनाकार, ठीक है, तो इसके रचनाकार कौन कौन है? जैसे नागार्जुन है, ठीक है, नागार्जुन, नागार्जुन है। तो देखिए मुक्तिबोध और त्रिलोचन शास्त्री छायाोत्तर काल के कवि हैं, तो इनको भी यहाँ पर नोट कर लेना, ठीक है। चलिए अगर देखिए ये जो है, अगर इनकी बात करूँ तीनों, तो ये छायाोत्तर काल के, तो ये छायाोत्तर काल के रचनाकार हैं, ठीक है, तो इनको यहाँ पर नोट कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूर सागर के रचयिता कौन है? तो सूर सागर के रचयिता कौन है? देखिए सूर सागर के रचयिता जो हैं वो सूरदास हैं, ठीक है। कौन है? सूर सूरदास हैं। तो इनकी और रचनाएं क्या क्या हैं? जैसे सूर सारावली, सूर सारावली, सूर सारावली इनकी रचना है। साहित्य लहरी, साहित्य लहरी इनकी रचना है। भ्रमर गीत इनकी रचना है, भ्रमर गीत। तो ये इनकी रचनाएं है कुछ, सूरसागर, सूर सारावली, साहित्य लहरी, भ्रमर गीत, ठीक है, तो इनको भी नोट कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में रीति काल के कवि कौन हैं? तो रीति काल के, देखिए रीति काल के अगर कवि बात करूं तो यहाँ पर बिहारी जो हैं वो रीति काल के कवि हैं, ठीक है, रीति काल काव्यधारा के कवि हैं, ठीक है। इनकी रचना थी एक बिहारी सतसई, इनकी रचना क्या थी? बिहारी सतसई, ठीक है। तो इसमें जो है 719 दोहे हैं, तो इसमें क्या है? 719 दोहे हैं। और ये मुक्तक ग्रंथ है, ये क्या है? इनके द्वारा रचित एक मुक्तक ग्रंथ है, ठीक है। तो मुक्तक ग्रंथ है बिहारी सतसई। अब देखिए रीतिकाल की अगर बात आती है, रीतिकाल, तो रीतिकाल आपका कब से कब तक है? देखिए तो रीतिकाल, रीतिकाल को मध्यकाल भी कहते हैं, ठीक है, रीतिकाल या उत्तर मध्यकाल, उत्तर मध्यकाल, तो यहाँ पर इसको भी नोट कर लेना। और इसका जो माना गया है 1700 से 1900 ईस्वी तक, ठीक है, तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, उसने कहा था कहानी के लेखक हैं, तो उसने कहा था, तो इस इसके लेखक कौन है? देखिए उसने कहा था कहानी के लेखक कौन है, तो उसने कहा था इसके लेखक चंद्रधर शर्मा गुलेरी हैं, ठीक है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी हैं इसके रचनाकार, ठीक है। तो देखिए इनकी अगर यहाँ पे बात करूँ प्रेमचंद की जो रचनाएं हैं, तो प्रेमचंद की रचना में जैसे आपका शतरंज के खिलाड़ी, शतरंज के खिलाड़ी नोट करते चलना, शतरंज के खिलाड़ी है, सवा सेर गेहूं, सवा सेर इनकी कहानी है, ठीक है, सवा सेर गेहूं।
सवा सेर गेहूं, ठीक है, सदगति, सदगति, शांति, कफन, तो ये इनकी कहानी है, इनको भी नोट कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है। अब देखिए किशोरी लाल शर्मा की अगर बात करूँ तो किशोरी लाल शर्मा की जैसे इंदुमती हो गई, इंदुमती हो गई, या जैसे गुलबहार, इनकी कहानी है, ठीक है, गुलबहार, तो इनको भी नोट कर लेना। और भगवान दास की बात करूं तो फ्लैग की चुड़ैल, इनकी अच्छी रच जो पूछ ली जाती है, इसको नोट कर लेना, फ्लैग की चुड़ैल, तो ये भी पूछ ली जाती है, इसलिए मैं जो पूछ लिया जाता है वही आपको लिखवाने वाला हूँ, ठीक है। अब देखिए चंद्र शर्मा की भी और रचनाएं हैं, जैसे सुखमय सुखमय जीवन, सुखमय जीवन, सुखमय जीवन रचना है, और बुद्धू का कांटा, बुद्धू मैंने कल भी लिखवाया था आपको, ठीक है, बुद्धू का कांटा, तो इनको भी नोट कर लेना, तो इनकी ये रचना है रचनाकारों की, ठीक है। अगला क्वेश्चन है उर्वशी किसका काव्य है? तो उर्वशी जो है वो किसका काव्य है? देखिए उर्वशी की अगर बात करूं तो उर्वशी जयशंकर प्रसाद का काव्य है, ठीक है। किसके लिए, किसने लिखा है? जयशंकर प्रसाद ने। अब देखिए जयशंकर प्रसाद के और क्या क्या काव्य हैं, जैसे कामायनी, ठीक है, कामायनी इनकी एक काव्य है। ध्रुव स्वामिनी, ध्रुव स्वामिनी, ध्रुव स्वामिनी, कंकाल, कंकाल, आंसू, ठीक है, आंसू भी इनकी रचना है। तितली, तितली, चंद्रगुप्त, तो ये इनके काव्य हैं, इनको भी नोट कर लेना, ठीक है। उसके बाद मैथिली शरण गुप्त की बात करूं तो मैथिली शरण गुप्त के जैसे साकेत है इनका काव्य है, ठीक है, साकेत, यशोधरा, यशोधरा, जयद्रथ, जयद्रथ वध, जयद्रथ वध, पंचवटी, पंचवटी, भारत भारती, तो इनको भी नोट कर लेना, ठीक है, ये इनकी रचना काव्य है ये। रामधारी दिनकर की बात करूं तो रेणुका हो गया इनका, ठीक है, रेणुका, हुंकार, हुंकार, उर्वशी, उर्वशी, रश्मिरथी, रसमूर्ति, तो इनकी ये रचना काव्य हैं, इनको भी नोट करना। अब देखिए यहाँ पे अगर बात करूँ तो महादेवी वर्मा की जैसे यामा रचना है, ठीक है, यामा है, नीरजा है, यामा, नीरजा, नीरजा, दीपा, शिखा, ठीक है, दीप शिखा, तो इनको भी नोट कर लेना, ठीक है। चलिए आगे नोट, आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। हिंदी साहित्य के इतिहास में प्रसिद्ध कबीरदास, सूरदास, महावीर प्रसाद द्विवेदी, प्रेमचंद, हरिवंश राय बच्चन आदि किस प्रदेश से थे? तो देखिए यहाँ पे अगर बात करूँ तो ये उत्तर प्रदेश से आते हैं सभी, ठीक है। कहाँ से आते हैं? उत्तर प्रदेश से। अब देखिए अगर कबीरदास की बात करूँ तो कबीरदास वाराणसी से, ठीक है, वाराणसी से। अब यहाँ पे अगर बात की जाए हरिवंश राय बच्चन की, इलाहाबाद से, इलाहाबाद से। अगर बात करें यहाँ पर प्रेमचंद की, तो ये भी आपके वाराणसी से, ठीक है। अब यहाँ पे अगर बात करें महावीर प्रसाद द्विवेदी की, तो महावीर प्रसाद द्विवेदी की अगर बात की जाए तो ये रायबरेली से आते हैं, ठीक है, उत्तर प्रदेश में रायबरेली से, तो इनको भी नोट करना। अगर सूरदास की बात की जाए, सूरदास, देखिए तो जितने भी क्वेश्चन मैंने अभी तक आपको कराए हैं तो सारे मोस्ट हैं, इनको यहाँ पर नोट कर लेना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कबीरदास, तुलसीदास, सूरदास आदि कौन से काल के संत कवि हैं? तो कबीरदास, तुलसीदास, सूरदास किस काल के कवि हैं? तो देखिए भक्ति काल के कवि हैं, ठीक है। कौन से काल के कवि हैं? तो भक्ति काल के कवि हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इस चीज़ को नोट कर लेना। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक प्रेमचंद द्वारा लिखित नहीं है? तो इनमें से कौन सी पुस्तक है जो प्रेमचंद द्वारा लिखित नहीं है? देखिए यहाँ पे कायाकलाप भी प्रेमचंद द्वारा लिखित है, कर्मभूमि भी, रंगभूमि भी, ठीक है, ये तीनों तो प्रेमचंद ने लिखी हैं। लेकिन ध्रुव स्वामिनी की अगर बात करूं तो ध्रुव स्वामिनी के लेखक जयशंकर प्रसाद की ये रचना है, ठीक है, किसकी है? जयशंकर प्रसाद की, ठीक है। तो ये जयशंकर प्रसाद की रचना है, तो इनको भी यहाँ पर नोट कर लेना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन अष्टछाप के कवि हैं? तो अष्टछाप की अगर बात करूं तो अष्टछाप के कवि सूरदास हैं, ठीक है। कौन है? सूरदास हैं अष्टकाल अष्टछाप के कवि, ठीक है। तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना।
Shop from 10,000 plus trendy styles. Shopping weekly. Myntra, Trend, IRL.
निम्नलिखित में से किसको साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है? तो इनमें से किसे साहित्य पुरस्कार मिला है? देखिए यहाँ पे अगर बात करूँ तो साहित्य पुरस्कार नामवर सिंह को मिला है। इनमें इनमें किसे मिला है? नामवर सिंह को। कब मिला था? 1971 में। ठीक है, 1971 में। किसके लिए में था? कविता के नए प्रतिमान के लिए। ठीक है, 1971 में जो मिला था कविता के नए प्रतिमान। ठीक है, तो इसके कविता, कविता के नए प्रतिमान, प्रतिमान इसके लिए इन्हें ये पुरस्कार मिला था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार किस भाषा से संबंधित है? ठीक है, तो ज्ञानपीठ पुरस्कार की बात करें तो ज्ञानपीठ जो पुरस्कार है, देखिए तो ज्ञानपीठ पुरस्कार भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची की सभी भाषाओं से संबंधित है। ठीक है, किससे संबंधित है? सभी भाषाओं से संबंधित है। देखिए अब आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? जो आठवीं अनुसूची है तो उसमें 22 भाषाओं को शामिल किया गया है। ठीक है, कितनी भाषाओं को? 22 भाषाओं को शामिल किया गया है। और इस पुरस्कार की जो स्थापना हुई थी, ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना, ठीक है, तो स्थापना हुई थी 1965 में। ठीक है, इस पुरस्कार की स्थापना 1965 में हुई थी। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ नोट कर लेना, तो यहाँ पर जो साहित्य अकादमी पुरस्कार है तो ये 24 भाषाओं में दिया जाता है। ठीक है, 24 भाषाओं में दिया जाता है। यहाँ पर एक चीज नोट कर लेना, 24 भाषाओं में दिया जाता है। देखिए जो, जो 22 भाषा है हमारी आठवीं अनुसूची में, ठीक है, 22 भाषा आठवीं अनुसूची में है, आठवीं अनुसूची में, तो 22 भाषा तो आठवीं अनुसूची में है। दो जो हैं वो आपकी देखिए राजस्थानी और अंग्रेजी, ठीक है, राजस्थानी और अंग्रेजी, राजस्थानी प्लस अंग्रेजी, तो यहाँ पर इसको भी नोट कर लेना। टोटल मिलाकर 24 भाषाओं में दिया जाता है। ठीक है, तो टोटल मिलाकर कितनी हो गई? 24 भाषाओं में ये पुरस्कार प्रदान किया जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जूही की कली कविता के कवि कौन है? तो जूही की कली कविता के कवि कौन है? देखिए जूही की कली कविता के कवि निराला है। ठीक है, कौन है? निराला है। ठीक है, तो इसको यहाँ पर नोट कर लेना। देखिए सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इनकी जो महत्वपूर्ण और रचनाएं हैं जैसे अनामिका हो गई, ठीक है, तो इनको भी नोट कर लेना। जैसे इनकी रचना और है अनामिका, अनामिका, पारिमल, पारिमल इनकी रचना है। गीतिका इनकी रचना है, ठीक है, गीतिका है। कुकुरमुत्ता, कुकुरमुत्ता, कुकुरमुत्ता इनकी रचना है। नए पत्ते, नए पत्ते इनकी रचना है। सांध्य काकली, सांध्य काकली इनकी रचना है, ठीक है। अप्सरा, अप्सरा भी इनकी रचना है। प्रभावती, प्रभावती, ठीक है। चोटी की पकड़, चोटी की पकड़, इनका पूरा नाम क्या है तो पता होना चाहिए, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। तो यहाँ पर इसको नोट करना, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ठीक है। तो चोटी की पकड़ हो गई, ये इनकी रचना है। लिली भी है एक इनकी रचना, ठीक है, लिली। और सुकुल की बीवी, सुकुल की बीवी, तो ये भी इनकी रचना है, इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, कबीर की भक्ति का स्वरूप क्या है? तो कबीर की भक्ति का जो स्वरूप है, देखिए कबीर जो थे वो निर्गुण, ठीक है, कबीर दास का जो थे यानी कि कबीर दास का स्वरूप कैसा था, तो वो निर्गुण था, ठीक है। तो कबीर दास जी ने निराकार ईश्वर निर्गुण भक्ति पर बल दिया था। तो कबीर दास ने यानी कि निराकार ईश्वर, तो कबीर दास ने निराकार ईश्वर, निराकार ईश्वर यानी कि जिसे कहते हैं निर्गुण, ठीक है, निर्गुण। तो यहाँ पर नोट कर लेना निर्गुण। तो इस भक्ति पर बल दिया था। वेद पुराणों को अस्वीकार कर दिया था। इन्होंने क्या किया था, इस पर बल दिया, वेद पुराणों को अस्वीकार कर दिया था, वेद पुराणों को अस्वीकार, ठीक है, अस्वीकार कर दिया था, ठीक है। जाति पाति और मूर्ति पूजा के कट्टर विरोधी थे। ये लोधी वंशीय शासक सिकंदर लोधी के समकालीन रहे हैं, ठीक है। तो इसको भी यहाँ पर नोट कर लेना। द्विवेदा युगीन रचना जय भारत के रचनाकार कौन है? तो द्विवेदा युगीन रचना जय भारत के रचनाकार कौन है? देखिए यहाँ पर अगर बात करूँ तो द्विवेदा युगीन रचना जय भारत के रचनाकार मैथिली शरण गुप्त हैं, ठीक है। कौन है? मैथिली शरण गुप्त। तो देखिए मैथिली शरण गुप्त हैं, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। महावीर कबीर ने समाज सुधार के अंतर्गत किसका उपदेश नहीं दिया था? तो कबीर ने समाज सुधार के अंतर्गत किसका उपदेश नहीं दिया था? देखिए कबीरदास ने जो समाज सुधार के अंतर्गत यानी कि मूर्ति पूजा का विरोध किया था, जाति प्रथा का खंडन भी किया था, स्त्री पुरुष का समानता, यानी कि जो ये वाला इन्होंने इसका उपदेश नहीं दिया था। ठीक है, बाकी सबका इन्होंने उपदेश दिया था। तो देखिए आज के टॉपिक में इतना ही। कल मैं इसमें जो क्वेश्चन और हैं वो आपको करा दूंगा, और जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं सारे जितने भी कवि आए हैं तो सबकी रचनाएं मैं आपको थ्योरी में लिखवाऊंगा। जब आपका आगे कराऊंगा क्लास में तो वहाँ पर मैं आपको सारी रचनाएं इनकी लिखवाऊंगा। जो जो पूछे गए क्वेश्चन है उससे रिलेटिव जितने भी क्वेश्चन बनते होंगे वो मैं सारे आपको कराऊंगा, क्योंकि यही क्वेश्चन जो दिए हैं इनसे रिलेटिव भी जो दिए हैं कवियों के, जो इसमें नहीं पूछे हैं वो पूछ लिए जाते हैं। तो सारे मैं आपको आगे थ्योरी में कराऊंगा। तो चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, पिछले क्लास नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाला हुआ है, वहाँ से जाके ज़रूर देख लें। तो मिलते हैं कल इसमें आगे के क्वेश्चनों के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद।